हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत लेप्रोसी यानी जिसे आप कुष्ठ रोग, सुनबहरी, हैंसन डिजीज, कोढ़ आदि के नामों से जानते हैं। यदि आपको लेप्रोसी यानी कुष्ठ रोग हो गया है तो आपको इसका सटीक इलाज यानी आपका बीमारी जड़ मूल से किस प्रकार ठीक होगा, आज के खास वीडियो में हम बताएंगे। देश हो या विदेश, सभी जगह के कुष्ठ रोगियों का हाल एक जैसा है। हम ये बात क्यों कह रहे हैं? क्योंकि आपका बीमारी ठीक हो या न हो, जब आपको दवा दिया जाएगा तो आपको MDT का ही दवा दिया जाएगा। आप देश में आप किसी डॉक्टर से दिखा लीजिए, साधारण अस्पताल में दिखाइए या बड़े अस्पताल में, देश में दिखाइए या विदेश में दिखाइए, सभी को MDT की दवा का ही कोर्स करना पड़ता है, जो कि कुष्ठ रोग को ख़त्म करने के लिए। ये नहीं है कि आपको ये दवाई अलग प्रकार का दिया जाएगा या आपको दवा ये सेट नहीं किया यानी सूट नहीं किया, ये दवा काम आपको नहीं कर रहा है तो उसके बदले में आपको दूसरा दवा दिया जाएगा, ऐसा कभी नहीं होता है। इसलिए हम आज के वीडियो में कह रहे हैं, वीडियो में, कि दुनिया का, संसार का कहीं का भी रोगी है लेप्रोसी कुष्ठ रोग का, सबकी हालत एक जैसी है। यदि आप बहुत दिनों से MDT का दवा खा रहे हैं, ले रहे हैं, उसके बाद में भी आपका कुष्ठ रोग, सुनबहरी, हैंसन डिजीज ठीक नहीं हो रहा है तो आपके पास ऑप्शन है। ऐसा नहीं है कि MDT के दवा से यदि आपका लेप्रोसी कुष्ठ रोग ठीक नहीं हुआ, साइड इफेक्ट हो रहा है, MDT के दवा सेवन करने से आपका शरीर पूरा काला पड़ने लगा है और आपकी जॉन्डिस हो गया है, पेशाब में जलन हो गया है, भूख की कमी हो गई है तो और आँखों से कम दिखाई देने की समस्या है, तो आप MDT के उसके बाद भी दवा आप लेते रहें। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको MDT से ही कुष्ठ रोग ठीक होगा। यदि आपको ये सूट नहीं कर रहा है, यह, यह दवा से यदि बीमारी आपका जस का तस बना हुआ है या आपको दवा छोड़ते ही बीमारी बैक आने लगा है या कुछ लक्षण आराम तो हो गया, संपूर्ण समाधान नहीं हो पाया है, ऐसे रोगियों के लिए सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ही है, यानी होम्योपैथिक इलाज। कई भाई बहन को लगता है कि लेप्रोसी साधारण बीमारी है। कई ऐसे मरीज बताते हैं, सर कोई मलहम लिख दीजिए, ऑइंटमेंट लिख दीजिए। अरे भैया, कुष्ठ रोग जो है ये गंभीर बीमारी है। ये त्वचा रोग एक जगह पर नहीं होता, बहुत सारे जगह पर होता है। ये अंदर से सुन्न रहता है, अंदर से सुन्न रहता है तो बाहर से त्वचा पर मलहम लगाने से ये आपका बीमारी कभी ठीक नहीं होगा। यदि घाव बन गया है, इन्फेक्शन हो गया है, उस कंडीशन में यदि आप मलहम लगाते हैं, हो सकता है कि आपको काम कर जाए। लेकिन ये अंदरूनी बीमारी है, अंदर की बीमारी के कारण आपको लेप्रोसी का शिकायत रहता है। कुष्ठ रोग हमेशा हम बताते हैं कि गंभीर बीमारी है। यदि आपको सुनबहरी लेप्रोसी की शिकायत है तो आपको प्रथम यानी प्राथमिक उपचार के तौर पर हाइड्रोकोटाइल चार बूंद एक कप पानी के साथ अथवा डायरेक्ट जीभ पर, डायरेक्ट जीभ पर आप इसको ले सकते हैं। डायरेक्ट आप जीभ पर इसे ले सकते हैं, इसका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं रहता है। और इसमें करनी क्या है, आपको कुछ भी नहीं करना है। हाथ में जो भी सामान मिले अगल बगल का, जो थोड़ा सा नुकीला हो, पेन हो यानी कलम, आपको पिन हो या कुछ भी नहीं, चिट्टी है, कुछ भी मिले नुकीला चीज़। मान लीजिए कि चमड़ा आपका कहीं का सुन हो गया है, पूरे शरीर में से कहीं पर दाग धब्बे हैं, तो वहाँ पर कुछ भी नहीं करना है आपको, आपको कुछ भी नहीं करना है। ये कम, ये कलम जो है आपको कम पैसे या ज़्यादा का, ये देखिए नुकीला है। मान लीजिए कि आपका यहाँ पर ये गाल पर, ये आपको गाल पर या कनपट्टी पर कहीं पर भी चमड़ा सुन हो गया है, तो वहाँ पर सीधे थोड़ा सा कलम हला कर देखनी है। कहीं पर भी त्वचा सुन हो गया है तो कलम हला कर देखिए, चिट्टी काटिए, पिन हलाइए। यदि आपको समझ में नहीं आता है तो समझिए कि आपको कुष्ठ रोग की बीमारी हो गई है। पैर से चप्पल का निकल जाना, हाथों से सामान कुछ छूट जाना और चमड़ा का सुन होना, हाथ पांव का उंगली को ये टेढ़ा कर देता है बीमारी। हाथ पांव के उंगली में यदि घाव हो जाए तो जल्दी ठीक नहीं होता है। नाखून धीरे धीरे काले होने लगते हैं, आँखों से कम दिखाई देना आपको इस, इस बीमारी में होता है और सांस लेने में दिक्कत, और आगे बढ़ जाए तो आपको खाने में भी दिक्कत हो सकता है।
ये चेहरे को टेढ़ा कर सकता है, हाथ पांव के उंगली को बिल्कुल टेढ़ा कर देता है। जहाँ पर आपको लेप्रोसी होता है वहाँ का केस झड़ जाता है और वहाँ पसीना नहीं आता है। झुनझुनी या झनझनाहट आप कह सकते हैं, सुई पिन की तरह चुभते रहता है। ये सारा आपको लेप्रोसी का लक्षण है। भारी कमजोरी, काफ़ी मात्रा में आपको कमजोरी का सामना करना पड़ेगा। धूप बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता है और चमड़ा मोटा होना, चमड़ा हाथी के चमड़े के समान, भैंस के चमड़े के समान मोटा हो जाए, लाल या काला पड़ने लगे तो आपको समझनी चाहिए कि आपको लेप्रोसी नाम का बीमारी, यानी जिसे कुष्ठ रोग आप बोलचाल की भाषा में सुनबहरी कहते हैं। सुनबहरी नाम सुनकर तो बड़ी साधारण बीमारी लगता है, लेकिन ये इसका असली नाम नहीं है। असली नाम कुष्ठ रोग है, लेप्रोसी है और हैंसन डिजीज है। हैंसन साहब ने इसके बैक्टीरिया को खोज किया था, इसलिए इसका हैंसन डिजीज नाम रखा गया है। यदि आपको लेप्रोसी यानी कुष्ठ रोग हो गया है और पूरे दुनिया में आपने एक से बढ़कर एक डॉक्टर से दिखाया, उसके बाद MDT का दवा ही आपको मिला, अगर MDT के दवा से बीमारी आपका ठीक नहीं हुआ है, यदि MDT के दवा खाने से तरह तरह का साइड इफेक्ट आपके शरीर में हो रहा है, MDT के दवा लेने से आपका बीमारी जन्म से ठीक नहीं हुआ, घटने के जगह पर बढ़ रहा है, उस कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ होम्योपैथिक दवा ही आपको जड़ से ठीक कर पाएगा। यदि आपको लेप्रोसी कुष्ठ रोग संबंधी किसी भी प्रकार का आपको सवाल करनी है, इसके बारे में आपको विस्तृत जानकारी लेनी है, तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप राय ले सकते हैं। इस समय में मोबाइल में क्या कभी-कभी लोग खाली हाई करके लिख देते हैं, ऐसा नहीं कीजिए। व्हाट्सएप नंबर है, उस पर आप अपना घर, घर का यानी एड्रेस आप लिखिए और आप किस बारे में आप बात करना चाहते हैं आप उसमें जानकारी लिख दीजिए, जवाब देना बिल्कुल आसान हो जाता है। नाम पता एड्रेस परिचय देने के बाद ही अपना कोई जानकारी मांगे तो बेटर रहेगा।
और ये हंड्रेड परसेंट ठीक करने के लिए कई लोग बोलते हैं कि सर कोई मरहम बता दीजिए, व्हाट्सएप पर उसका नाम लिख दीजिए। कोई लोग तेल लिख कर भेज दीजिए, कोई बोलता है लोग दवा आप लिख कर भेज दीजिए, हम उसी जगह से खरीद लेंगे। अरे लेप्रोसी एक गंभीर बीमारी है और पूरा सिम्टम आपको दे करके आपको सिम्टम आपको लिखवानी पड़ती है पूरा डिटेल्स में, इसके बाद ही इसका चिकित्सा करना संभव हो पाता है। क्योंकि होम्योपैथिक दवा लक्षण के अनुसार चलता है, यदि उसमें से बहुत सारा लक्षण छोड़ दिए हैं, इलाज कर रहे हैं, तो आपको फ़ायदा नहीं हो पाएगा। इसका बहुत बढ़िया से यानी डिटेल्स लिया जाता है, संपूर्ण जानकारी लेप्रोसी के बारे में। कहीं पर भी चकते चकते निकलने लगे तो आपको समझ, आप चमड़ा मोटा हो और सुन हो, पुराने पड़ने पर किसी किसी को बुखार भी बहुत रह सकता है, जल्दी ठीक होने का नाम नहीं लेता है। यदि आपको कुष्ठ रोग के साथ बुखार हो गया है या चकते निकल रहे हैं, थोड़ा सा गंभीर स्थिति है, लेकिन धैर्य से आप दवा का सेवन करेंगे तो आपका ये जो बुखार है, फीवर है, वो भी ठीक हो जाएगा। यानी संपूर्ण समाधान। लेप्रोसी के मरीज हैं, किसी भी तरह का दिक्कत क्यों ना हो, होम्योपैथिक दवा से ज़रूर ठीक हो जाता है। होम्योपैथिक दवा को आपका इस्तेमाल ज़रूर करनी चाहिए, चांस मौका आप न खोएं। जो मरीज इसे ठीक हुए रहते हैं, इसको हम, इसका हमने आपको टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर हमने उनका रख लिया, हम करते हैं। ज़रूरत पड़ने पर बहुत सारे मरीजों का, मरीजों को हम लोग सेवा शेयर कर देते हैं जानकारी, ताकि आपको विश्वास हो जाए कि MDT से बीमारी ठीक नहीं होने के बाद भी होम्योपैथिक दवा से बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाता है। खाने में आपको क्या लेनी चाहिए? काजू, किशमिश, आपको विटामिन सी, विटामिन सी आप लीजिए, संतरा लीजिए, कोई भी फल आप खट्टा है फल कोई भी आप ले सकते हैं। जो आपको उसमें के बाद दही है, दूध है, दाल है, घी है, मैं सलाद है, मांस, मछली, अंडा सब कुछ खाना है। जो भी शरीर को आपको अच्छा करता है आपको खानी चाहिए। और पियर्स और इसमें चाल मोगरा के तेल आपको ज़्यादा कारगर है, उसे भी यदि आपको पार नहीं लगता है, शुद्ध मस्टर्ड ऑयल यानी करू तेल का मालिश आपके लिए बेहतरीन होगा। लहसुन प्याज का सेवन भी बहुत गुणकारी होता है। इसे कई लोगों का लगता है कि यौन क्षमता उनका जीरो हो गया है, वो लहसुन प्याज यदि लेप्रोसी के मरीज करते हैं तो उनको किसी भी तरह का दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। खास करके जब उनको यौन क्षमता में कमी आ रही है। जब बीमारी आ गया है तो इलाज तो करना ही पड़ेगा, बिना इलाज का ये ठीक नहीं होता है। लंबे समय तक डॉक्टर के देखरेख में इलाज करने के बाद ही ठीक हो पाता है। ऐसे सब कोई लेप्रोसी को नहीं देख सकता है, सबकी अनुभव नहीं रहती है। हर डॉक्टर का अलग अलग बीमारी पर अपनी अनुभव रहता है। तो यदि आपको किसी भी तरह का लेप्रोसी संबंधी शिकायत है और MDT से ठीक नहीं हो रहा है तो बेशक आपको होम्योपैथिक दवा का प्रयोग करनी चाहिए। और पूरे विश्व में कुष्ठ रोगी लेप्रोसी के पाए जाते हैं और उनको MDT सभी को देना ये कहाँ तक उचित है। होम्योपैथिक दवा का प्रचार प्रसार कीजिए और विदेश विदेश में बैठे लोग भी इसका लाभ उठाएं। पड़ोसी देश नेपाल, भूटान में हमारे दवा का लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, कई राज्यों के लोग पेशेंट इस्तेमाल कर रहे हैं कई वर्षों से, उन्हें किसी भी तरह का कोई शिकायत नहीं है। ये बीमारी बहुत बेहतरीन ढंग से होम्योपैथिक दवा से ठीक हो जाता है। तो आपका क्या विचार है, होम्योपैथिक दवा पर आप कितना विश्वास कर पाते हैं? कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। कमेंट में जाकर लिखिएगा होम्योपैथिक पर कितना भरोसा है आपको। यदि भरोसा कम होता है तो हम आपको विश्वास भरोसा के लिए कई हम तर्क वितर्क ऑडियो वीडियो हम आपको शेयर करेंगे ताकि आपको विश्वास हो जाए कि लेप्रोसी जो कुष्ठ रोग होता है हंड्रेड परसेंट ठीक करके आपके जीवन में संपूर्ण खुशहाली भरता है। आम इंसानों की तरह जीना, सजना, संवरना सब कुछ लेप्रोसी के लिए संभव हो पाएगा यदि होम्योपैथिक दवा का इस्तेमाल करते हैं। इसी आशा और विश्वास के साथ हमें आप इजाज़त दीजिए। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।